हाई फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग आज मैं आप लोगों के साथ चिकेन रेशिपी से यार करूंगी जो बहुत इजी और सिंपल है हमने स्मास्टार डॉयल दे दिया है अभी ये गरम भी हो गया है अभी पोटेटोस को इदर दे लिया है हमने इसको खाई कर लेंगे थोड़ा खाई कर लेंगे पहले इसको पोटेटोस खाई हो गया है अभी इसको हम रख देंगे अभी हम उसी ओयल पे ओनियोन फ्राई कर लेंगे ओनियोन दे दिया है हमने अभी इसको खाई कर लेंगे अच्छे से फ्राई करना परेगा इसको ओनियोन फ्राई हो गया है अभी इसमें हम टॉमेटो जिंजर गर्लिक और ग्रीन चिली की पेस्ट देंगे जो हमने पहले से ही पेस्ट करके रखा है यह पेस्ट को हम इसमें टॉमेटो जिंजर गर्लिक और ग्रीन चिली को एक साथ हमने पेस्ट कर लिया है सब एक साथ हम अभी अच्छे से मिश्ट कर लेंगे इसको भी अच्छे से फ्राई करना पड़ेगा मसला को मसला को अच्छे से फ्राई कर लेंगे हम ये भी अच्छे से फ्राई हो गया है अभी अच्छे से फ्राई करना जरूरी है ये अच्छे से फ्राई हो गया है अभी इसमें हम हल्दी और नमक देंगे नमक थोड़ा सा इद देंगे हम अलिया नमक को अच्छे से इसमें मिष्ट कर लेंगे अभी अच्छे से मसाला को मिष्ट करने के बाद हम अभी चिकेन को दे देंगे चिकेन के साथ मसाला को अच्छे से मिष्ट करना है अभी पॉटेटो को भी दे दिया है हमने सब एक साथ मिष्ट करना है हमें अच्छे से मिष्ट करना है 15 मिनित तव इसे ऐसे ही मिष्ट करना परेगा अच्छे सी अच्छे से बहुत देड तक कसने के बाद अभी हम इसमें गरम पानी डाल देंगे आपको जितना पानी चाहिए उतना ही देना पर गरम पानी देना अभी टेस्ट के अनुसार हम नमक डालेंगे इसमें आपको जितना चाहिए आप जैसे खाते हो उतना ही नमक देना नमक को अच्छे से मीश्ट करने के बाद अभी हम इसको ढग देंगे अभी तक यह अभी तक हुआ नहीं है पोटेटोज अभी तक रेडी नहीं हुई है पोटेटोज और चिकेन अच्छे से हो गया है अभी अभी अच्छे से हो गया है अभी हम इनको बंद कर देंगे यह रेडी हो गया है चिकेन रेशिपी आज आपको कैसा लगा ये चिकेन रेशिपी जरूर कॉमेंट में बताना आप जितना पानी आप को चाहिए उतना ही पानी देना अगर आप लोगों ने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना आप लोग ये एकदम सिंपल और इजी चिकेन रेसिपी है ज़रूर ट्राइ करना एक बार आप ओके बाई थैंक्स ये देखने के लिए बाई बाई फ्रेंड्स फिर मिलेंगे हम बाई